Hello everyone, welcome back to the channel. I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। और आज के vlog की शुरुआत हुई है डे टाइम से, मींस हैथविक को मैं स्कूल से लेकर घर जा रही हूँ और बस अभी फ़िलहाल हम घर जाएंगे। इसके बाद अपना वही जो बेसिक रूटीन होता है, खाना वगैरह मीन्स लंच वगैरह करके हैथविक को सुलाऊंगी और साथ में थोड़ा सा मैं भी एक नैप लूँगी, वन आवर या फोर्टी फाइव मिनट जितना जैसा भी मुझे लगेगा। तो एक नैप तो मुझे चाहिए ही चाहिए। तो बस मैं हैथविक को लेकर के सो गई थी और साक्षी भी आ गई थी, तो बस वो भी सो गई थी। तो फ़िलहाल अभी बच्चे तो दोनों ही सो रहे हैं और आप देख सकते हैं बाहर का वेदर, बारिश हो रही है बाहर। और अभी पाँच बजे भी ना इतना मतलब ज़्यादा ही डार्क डार्क होना स्टार्ट हो गया है। अब जैसे जैसे विंटर्स पास आएंगे ना तो ये फोर ओ क्लॉक इस टाइप का होने लगेगा। और एक टाइम तो ऐसा आता है कि इससे ज़्यादा डार्क, मतलब ऐसा लगता है बिल्कुल रात सी हो गई है, कुछ इस टाइप का वेदर होने लगता है। तो खैर चलिए अभी कर लेती हूँ मैं यहाँ पे कुकिंग। तो ये मैंने राजमा सोक करके रखा था, तो थोड़े से राजमा मेरे पास पहले के थे और थोड़ा एक मैंने न्यू पैकेट खोला था, तो मुझे आइडिया नहीं था। जो न्यू पैकेट था ना वो बहुत ज़्यादा छोटे-छोटे थे, मतलब जैसे दाल होती ना कुछ इस टाइप की, राजमा दाल थी शायद। और तो खैर मैंने दोनों ही मिक्स करके सोक कर दिया, तो अच्छे से सोक हो गए हैं। और साथ में दूध भी मैंने चढ़ा दिया है। और बस अभी फ़िलहाल मैं थोड़ा बहुत जो कटिंग का काम है वो मैं करूँगी। तो यहाँ मैं प्याज कट कर रही हूँ, टमाटर वगैरह मैंने निकाल लिए हैं। तो प्याज तो मैं छोटे-छोटे कट करके डालूँगी और जो टमाटर है उसे प्यूरी बनाऊँगी। और यहाँ पे मैं डिनर की भी तैयारी कर रही हूँ साथ के साथ। और थोड़ा सा शाम को ऐसी हल्की फुल्की भूख के लिए एक सैंडविच बना रही हूँ, बहुत क्विक टाइप वाला। हस्बैंड का फ़ोन आया था तो बोलने लगे मैं घर आ रहा हूँ और कुछ बना कर रखना, भूख सी लग रही है। तो बस मैं अभी फ़िलहाल क्विक टाइप का जो सैंडविच होता है मैं वही बना रही हूँ, चीज़ सैंडविच। तो यहाँ पे कुछ वेज, मैंने वेजिस कट कर लिए, प्याज टमाटर हरी मिर्च है, यही है। अगर आप चाहें तो क्यूकम्बर वगैरह भी ऐड कर सकते हैं, बट मैं ऐड नहीं कर रही हूँ, है मेरे पास, बट मैं ओनली प्याज और टमाटर वाला ही बना रही हूँ, क्विक टाइप वाला। तो बस जब मैं ये सैंडविच बनाती हूँ ना, तो जैसे मैं अपने लिए बनाती तो मैं इसमें थोड़े बहुत जो मसाले मैं ऐड कर रही हूँ ना वो सब मैं नहीं ऐड करती, बिल्कुल प्लेन वाला ही मुझे अच्छा लगता है। बट फ़िलहाल अभी तो मेरा पेट ऐसे फुल है क्योंकि लेट लंच किया था, तो अभी भूख सी मुझे तो नहीं लग रही है। तो फ़िलहाल यहाँ पे दो सैंडविचेस मैं बनाऊँगी हस्बैंड के लिए। तो यहाँ में मैंने रॉक सॉल्ट ऐड कर दिया है, ब्लैक पेपर ऐड कर दिया, थोड़ा सा रेड चिली पाउडर ऐड कर दिया, थोड़ा सा चिंकी चाट ऐड करके अच्छे से मिक्स कर दिया है। और बनाने दो ही सैंडविचेस थे, तो इस वजह से मैंने ये चॉपिंग बोर्ड है इसी पे कट किया और इसी पे ही मैंने मिक्स कर लिया। और बस इस तरीके से मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया। ये दो स्लाइस रखी हैं चीज़ की निकाल करके। और और बस इस तरीके से ये जो कटा हुआ जो मैंने अभी इसे जो प्याज टमाटर है ना, मसाले वाला यहाँ पे एक लेयर जैसी लगा लूँगी और चीज़ की जो स्लाइस है वो मैंने रख दी है। बहुत ही क्विक और टेस्टी लगता है इस टाइप का सैंडविच वगैरह। तो बस दो फ़िलहाल मुझे बनाने हैं। और पहले मैंने सोचा बच्चों के लिए बना कर रख दूँ, फिर मैंने सोचा अभी तो सो रहे हैं और इनको बना कर भी रख देती हूँ तो वो काफ़ी सौगी सौगी टाइप के हो जाएँगे। एक बार ही उठेंगे तो मैं उनसे पूछूँगी, अगर उन्हें खाना होगा तो ही मैं बनाऊँगी, अदरवाइज़ नहीं, क्योंकि फिर वही है कि अगर ये खाएँगे तो फिर वो डिनर स्किप करेंगे। तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं कि आप डिनर खाओ। तो फ़िलहाल तो अभी सो ही रहे हैं और बस यहाँ पे देखिए मैंने क्विक टाइप वाले सैंडविचेस तैयार हैं और साथ में मैंने बना दी है कॉफ़ी। तो कॉफ़ी भी मैंने बना दी है और मैं तो ओनली कॉफ़ी ही पीऊँगी। और बस अभी दो सैंडविच इनको बीच से कट करके रख दूँगी और बस हस्बैंड को मैंने सर्व कर दिया है। आ, मतलब सर्व कर, किया नहीं है करने के लिए रख दिया है टेबल पे अभी वो आने वाले हैं। तो बस फ़िलहाल यहाँ पे मैंने रख दिया है और कॉफ़ी मैंने ले ली है और बस अभी मैं कर रही हूँ कॉफ़ी को एंजॉय। और इसके बाद है ना फिर मैं अपने दूसरे दूसरे काम करने लगी थी लाइक शिंक में थोड़े बहुत बर्तन थे टिफ़िन वगैरह जो होते हैं ना बच्चों के तो वो थे तो वो सारे बर्तन थोड़े बहुत और भी बर्तन थे। और हस्बैंड भी आ गए थे तो उनके अभी टिफ़िन वगैरह मैंने मतलब होता है ना सबके टिफ़िन टिफ़िन निकलते थोड़े थोड़े बर्तन हो ही जाते हैं ज़्यादा करके। तो मैंने सोचा इसको एक राउंड निपटा देती हूँ, नहीं तो फिर भी और ज़्यादा बढ़ जाएँगे। तो बस वही मैं जल्दी जल्दी क्लीन कर रही थी क्योंकि आ, मुझे फिर बनाना है डिनर। तो डिनर की तो खैर मैंने सारी प्रिपरेशन वगैरह कर ही ली है तो बनाना इतना कोई टफ़ नहीं है। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने बर्तन वगैरह क्लीन कर लिए हैं। और शिंक है ना, अगर शिंक में एक दो बर्तन भी होते तो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आता। मतलब ये है कि शिंक मतलब बिल्कुल क्लीन होना चाहिए, कोई भी बर्तन नहीं होना चाहिए। तो बस फ़िलहाल अभी तो वो मैंने खाली कर दिया। और यहाँ पे देखिए प्याज, खूब सारा लहसुन है, अदरक है और टमाटर की प्यूरी। और चलिए अब मैं बना लेती हूँ डिनर। तो यहाँ पे मैंने पैन लिया है, जीरा ऐड किया। बहुत ही सिंपल बनाऊँगी ये भी मैं, क्योंकि राजमा तो ऑलरेडी बॉयल ही है, बस इसे ऊपर से फ्राई करना है। बड़ी इलायची ऐड कर दिए, तेज़पत्ता ऐड कर दिया और बारीक कटा हुआ प्याज ऐड कर दिया। बारीक कटे हुए प्याज को खूब अच्छे से मैं भूनूँगी जब तक वो बिल्कुल ब्राउन ब्राउन सा ना हो जाए। और उससे पहले मैंने अदरक लहसुन कटा हुआ मतलब फाइनली चॉप अदरक और लहसुन ऐड कर दिया। आप चाहे तो पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं, बट मैंने फ़िलहाल अभी के लिए यही ऐड किया है। इनको खूब अच्छे से फ्राई करेंगे। इसके बाद इसमें ऐड करूँगी टमाटर की प्यूरी। और यहाँ पे प्याज बहुत अच्छे से मैंने भून लिया है, मीन्स ब्राउन ब्राउन सा बिल्कुल हो गया है। और इस पॉइंट पे मैंने यहाँ पे टमाटर का जो प्यूरी बनाई थी वो ऐड कर दी। और टमाटर आजकल बहुत रेड रेड, लेकिन हाँ ये है कि उनकी जो स्किन होती है ना वो काफ़ी थिक होती है, तो गलने में थोड़ा सा टाइम लेता है।
तो जो भी हो, टमाटर के जो रेडनेस है ना, उसकी वजह से कलर बहुत अच्छा आता है किसी भी खाने का, अगर आप उस जिसमें आप टमाटर ऐड कर रहे हो। तो बस यहाँ पे मैंने टमाटर में थोड़ा सा, जब टमाटर और प्याज को वापस से भून रही थी उस टाइम थोड़ा सा नमक ऐड किया था, और ताकि वो अच्छे से बिल्कुल गल जाए, जो इसकी स्किन है ना टमाटर की, वो अच्छे से कुक हो जाए। और इसके बाद इसमें बेसिक वाले, बेसिक रूटीन वाले मसाले डाल दिए हैं, धनिया, मिर्ची, हल्दी, थोड़ा सा आमचूर पाउडर और राजमा मसाला ऐड कर दिया है। और मैंने यहाँ पे देखिए कोई कलर के लिए कश्मीरी मिर्च वगैरह कुछ भी ऐड नहीं किया और कलर अपने आप ही आना स्टार्ट हो गया है बिकॉज़ टमाटर की रेड। और ये जो रेड टमाटर होते हैं ना, किसी भी खाने में ऐड करो तो कलर अपने आप ही बहुत अच्छा आ जाता है। ख़ास करके जब इसे ऐड करके और अच्छे से इसकी खूब भुनाई हुई हो तो कलर ऑटोमेटिकली बहुत अच्छा आता है किसी भी खाने का। तो बस फ़िलहाल अभी एक साइड मसाला भुन रहा है राजमा का, मैंने थोड़ा सा उसमें पानी भी ऐड कर दिया ताकि मसाले बिल्कुल एकदम से चिपके नहीं। और यहाँ पे मैं बना रही हूँ जीरा राइस, बिल्कुल प्लेन टाइप वाला सिंपल सा। तो यहाँ पे घी लिया है मैंने और थोड़ा सा कुकिंग ऑयल भी ऐड किया है और भी यहाँ पे जीरा ऐड कर दिया है। और बस इसमें फिर ऐड करेंगे राइस अच्छे से वॉश करके। तो जीरा राइस आ, मतलब बना रही हूँ मैं राजमा के साथ और इसमें ऐड करूँगी ओनली नमक और जीरा। तो यही दो ही इंग्रेडिएंट के साथ ये चीज़ बन रही है और ये वाले राइस भी काफ़ी टेस्टी लगते हैं। तो ये देखिए मसाला मतलब भुनने लगा है, दिख रहा है और ऑयल इसमें से सेपरेट होना स्टार्ट हो गया और यहाँ पे मैंने बॉईल किए हुए राजमा ऐड कर दिए। इसके बाद अच्छे से कर लेंगे मिक्स और थोड़ा सा इसमें पानी और ऐड करेंगे और बस राजमा तो ऑलरेडी बॉयल्ड है और इसे पर पकने देंगे लो टू मीडियम फ्लेम पे। और ये देखिए कलर अपने आप ही स्टार्ट हो गया ना, और इसमें मैंने थोड़ा सा घी भी ऐड किया था, इस वजह से भी कलर और अच्छे से निकल के आता है। तो बस ऑलमोस्ट कुकिंग का काम मेरा ख़त्म हो गया है और यहाँ पे मैं बच्चों की स्टडी भी लेकर के बैठ गई हूँ। लाइक होमवर्क वगैरह मुझे कराना था तो अर्ली कुकिंग कर लिए, तो बस अभी फ़िलहाल होमवर्क कराऊंगी। और चलिए दोस्तों इसी के साथ इस वाले vlog का भी कर देती हूँ एंड। एंड गाइस मिलते हैं नेक्स्ट vlog में। Bye bye and take care.